इन द ईयर 2021 मैंने 5000 प्लस IIT-JEE के स्टूडेंट्स को मेंटोर करा। उनको मेंटोर करके मुझे एक बात तो यार क्लियरली समझ आ गई कि 95% स्टूडेंट्स को एग्जैक्टली IIT-JEE का सिलेबस ही नहीं पता होता। ये बहुत कड़वी सच्चाई है कि आज के समय पे तुम्हें ये तो पता है कि कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, पर क्या तुम्हें ये पता है कि उस चैप्टर के कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है और किस टॉपिक के क्वेश्चन आज के समय पे पूछे ही नहीं जाते। यार ये बहुत कड़वी सच्चाई है कि कोचिंग में तुम्हें कोई भी ये सारी चीजें नहीं बताने वाला। तो hi guys, I am Prashant, I am a third year student जो कि अपनी इंजीनियरिंग परस्यू कर रहा है। मैंने 2019 में jee main and jee advanced दोनों क्वालिफाई करे थे। यार एक ना बहुत कड़वी सच्चाई है कि आज के समय पे तुम्हें या फिर 95% स्टूडेंट्स को एग्जैक्टली सिलेबस नहीं पता होता। यार देखो, अब मैं ये नहीं बोलूंगा कि यार कोचिंग में नहीं बता रहे, स्कूल में नहीं बता रहे, कहीं पे भी नहीं बता रहे, और तुम खुद भी ढूंढने की ट्राई नहीं करते, क्योंकि आज के समय पे कोई भी यूट्यूबर ये चीजें नहीं ला रहा है जो कि आज मैं तुम्हारे साथ लेकर आया हूं। यार मेरा ना एक सपना है, मेरा एक गोल है कि जितने भी स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़े रहे उनका मैं सिलेक्शन करवा पाऊं jee main में, jee advanced में। तो अगर तुम इस सपने के साथ जुड़े रहना चाहते हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। एंड आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं जो कि है क्रैकिंग डाउन या breaking down the syllabus of IIT-JEE physics. अगर तुम्हें सिमिलर वीडियोस चाहिए मैथ एंड Chemistry के लिए तो कमेंट करके बिल्कुल बताना। तो चलिए फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि तुम्हें स्क्रीन पे लिखा हुआ दिख रहा होगा breaking down IIT-JEE syllabus, तो यार आज हम कुछ ऐसा करने जा रहे हैं जो कि शायद किसी ने यूट्यूब पे नहीं करा है। आज हम सिलेबस को ब्रेक डाउन करने वाले हैं, तुम्हें इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं। इस बात की गारंटी मैं लेता हूं किसी भी कोचिंग में चीजें नहीं बताई जा रही हैं। तुम जहां पर एक एक लाख रुपए दे रहे हो वहां ये कोई नहीं बता रहा है, तुम्हें सिर्फ पढ़ाया जा रहा है। पर मैं यहां पर हूं तुम्हें गाइड करने के लिए, तुम्हें समझाने के लिए, तुम्हारी मदद करने के लिए, ठीक है। तो जल्दी से स्टार्ट करेंगे, ज्यादा टाइम खराब नहीं करूंगा, जितनी जल्दी हो सकेगा उतनी जल्दी समझाऊंगा। साथ साथ में स्क्रीनशॉट लेते चलना, ठीक है, क्योंकि वैसे तो पीडीएफ में दे दूंगा पर पीडीएफ तुम्हें मिलेगी एग्जैक्टली सिलेबस की, पर यहां पर मैंने पॉइंटर्स मार्क कर रखे हैं। कैसे मार्क करने कर रखे हैं दिखाता हूं, ठीक है। तो देखो जैसे कि अब यार हमारा यूनिट नंबर 1 है Physics एंड मेजरमेंट, इसके जो मैंने रेड से मार्क कर रखे हैं वो है इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। अब देखो यार Physics एंड मेजरमेंट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है error and measurement and dimension in physics and dimension analysis. सिर्फ इसी से क्वेश्चन आते हैं, बाकी क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। जितने भी ये टॉपिक्स हैं एसआई यूनिट, लीस्ट काउंट, इनसे क्वेश्चन नहीं आते हैं आज के समय पर। अगर तुम्हारे पास समय कम है सिर्फ इन टॉपिक के क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, इन्हीं टॉपिक को पढ़ो, 99% चांसेस हैं कि इसी से क्वेश्चन आएंगे अगर इस चैप्टर में से क्वेश्चन आते हैं तो, ठीक है, समझ गए। स्क्रीनशॉट लेते चलना। और हाँ एक और चीज है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए एंड इस पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। लिंक कहाँ है भैया? लिंक है डिस्क्रिप्शन में। तो जल्दी से टेलीग्राम ज्वाइन करें, हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बने। 5000 प्लस की हमारी कम्युनिटी है तो उसका जरूर हिस्सा बनेंगे। एंड अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल सब्सक्राइब भी कर लेंगे। अगले पे चलते हैं। अगला है हमारा काइनेमेटिक्स। इस काइनेमेटिक्स इंपॉर्टेंस, यस बिल्कुल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर मैं बोलूं तो यार position time graph, speed velocity, जितने भी ग्राफ हैं सारे इंपॉर्टेंट है, चाहे तुम यहां देख लो उसके अलावा यार जब भी relative velocity, motion in place, projectile motion और यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ये जो टॉपिक्स होते हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इसके क्वेश्चन आते ही आते हैं हर बार, एक से दो क्वेश्चन ग्राफ पे तो बनते ही बनते हैं काइनेमेटिक्स से, तो अभी तक नहीं पढ़ा है तो पढ़ लो, और अगर बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो यार मेरा क्रैश कोर्स स्टार्ट होने ही वाला है, तो तुम वो भी देख सकते हो कहां पर होने वाला है, उसकी सारी चीजें लिंक है डिस्क्रिप्शन में। फिजिक्स का क्रैश कोर्स हमारा रहने वाला है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे यार laws of motion, laws of motion तुम देख सकते हो, ठीक है। तो लॉज ऑफ मोशन में इंपॉर्टेंट तुम देख सकते हो, इंपल्सेस देख लो, law of conservation of linear momentum, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है लीनियर मोमेंटम का कंजर्वेशन। उसके अलावा फ्रिक्शन, फ्रिक्शन के बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, रोलिंग फ्रिक्शन, ये रोलिंग जो फ्रिक्शन है ना दोस्त, ये जो रोलिंग फ्रिक्शन है ये पूरा काम आएगा रोटेशन में, रोटेशन में इसी का कॉन्सेप्ट यूज होता है, ठीक है। और अगर तुम्हें क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं यार, भैया हमसे ना क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं होती, हमारे पास कोई मेंटोर नहीं है, तो यार unacademy में मैं फ्री क्लासेस लेता हूँ। क्या लेता हूँ मैं? फ्री क्लासेस। तो तुम उन फ्री क्लासेस को बिल्कुल से बिल्कुल देख सकते हो, सारी चीजें डिस्क्रिप्शन में तुम्हें मिल जाएंगी। आगे चलते हैं, आगे हैं यार work energy power. Work energy power बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर, ये भी पता है तुम्हें। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वर्क एनर्जी थ्योरम, 80% क्वेश्चन इसी से बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे? 80% क्वेश्चन इसी से बन जाएंगे। उसके अलावा यार स्प्रिंग का कंजर्वेशन तुम्हें आना चाहिए। उसके अलावा तुम्हें पता ही है वेलोसिटी टाइम ग्राफ, जहां पे भी ग्राफ होते हैं वो सारी चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। उसके अलावा इलास्टिक इनइलास्टिक कोलिजन, कोलिजन के क्वेश्चन आता ही आता है, और ये ग्राफ की बात फिर हो गई, ठीक है। तो होपफुली सबको समझ में आ रहा होगा, आ रहा है समझ में तो कमेंट में बताएंगे। आगे चलते हैं rotational motion. Rotational motion is fully important, इसका एक भी कॉन्सेप्ट तुम नहीं छोड़ सकते। जितना भी कॉन्सेप्ट है ना यार वो सारे इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इसके अगर एक भी कॉन्सेप्ट छोड़ोगे तो आगे के क्वेश्चन नहीं बनेंगे, इसलिए सारे कॉन्सेप्ट पढ़ने ही पड़ेंगे। क्या अब मुझे एक चीज बताओ, क्या तुम्हें आज तक पता था कि सिलेबस भी होता है iit jee का और सिलेबस को भी ऐसे डिवाइड किया जा सकता है? क्या तुम्हें चीजें पता थी? नहीं पता थी तो यार आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि तुम्हारी सपोर्ट से चल रहे हैं, तुम फैमिली जैसे, और तुम्हारी मदद करने में मुझे बड़ा मजा आता है, ठीक है। तो ग्रेविटेशन, क्या भैया ग्रेविटेशन पढ़ना चाहिए? अगर मेरे दोस्त तूने इलेक्ट्रोस्टैट्स पढ़ रखा है तो ग्रेविटेशन तुझे बिल्कुल पढ़ना है, क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत सिमिलर होते हैं। एल्टीट्यूड डेप्थ का क्वेश्चन आता ही आता है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इंपॉर्टेंट है, और उसके अलावा एस्केप वेलोसिटी इंपॉर्टेंट है, ऑर्बिटल वेलोसिटी इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, properties of solid and liquid, ये भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर। इसमें जो है यार यंग मॉडुलस सबसे ज्यादा, ये जो है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसके क्वेश्चन आते ही आते हैं। उसके अलावा Pascal law, Stokes law, terminal velocity, Bernoulli principle, ये चीजें तुमने पढ़ रखी होंगी, नहीं पढ़ी है तो कोई दिक्कत नहीं है, अब पढ़ लो, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं सारे के सारे। मैं यार चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट चीजें नहीं बताना चाहता था तुम्हें फिजिक्स में, मैं तुम्हें बिल्कुल डीप एनालिसिस करके ये समझाना चाहता था कि देख दोस्त ये ये चैप्टर है, ये तुझे पता है, तुझे पर क्या इसके अंदर के टॉपिक पता है, नहीं पता है तो आज देख ले और इन इन टॉपिक को पढ़ ले। jee main jee advance बहुत अच्छी तरीके से क्रैक हो जाएगा इनसे, ठीक है। तो सारे टॉपिक तुम देख सकते हो। न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग से एडवांस में क्वेश्चन कभी कभार आ जाते हैं।
तो ये चीजें भी नोट कर लें। आगे चलते हैं। थर्मो, थर्मो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, थर्मो से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, 3 से 4 क्वेश्चन हर बार बनते हैं, तो तुम थर्मो के भी देख सकते हो। पर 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 थर्मो में और इससे आगे भी बहुत सारे यूनिट है, उससे पढ़ने से पहले यार मैं तुम्हें एक चीज बताना चाहता हूं जो कि हर एक एस्पिरेंट अभी के समय पर गलतियां कर रहा होगा। क्या गलतियां कर रहा है कि यार वो प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन की जो किताबें होती हैं वो परचेज नहीं कर रहा है। पर तुम्हें गलती नहीं करनी। क्या नहीं करनी, अब सुनो मेरी बात।
तो यार अगर तुम jee advanced की प्रिपरेशन कर रहे हो ना तो तुम्हें एक चीज समझ आ गई होगी कि तुम्हें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो लगाने पड़ेंगे। तो यार एक किताब मैं रिकमेंडेशन में लाया हूँ, वो है दिशा पब्लिकेशंस की 44 ईयर सब्जेक्ट वाइज किताब आएगी, Physics Chemistry Maths. ये जो है Physics की किताब है, इसमें chapter wise and topic wise सारे पेपर्स जितने भी पिछले 44 ईयर्स में आए हैं सॉल्व है। अब इसका जो इंपॉर्टेंट पॉइंट पता है क्या है, वो ये है कि इसमें जेईई मेंस के साथ साथ jee advanced के भी सारे क्वेश्चन सॉल्व है, क्योंकि बहुत सारी किताबें हैं पर उनमें जेईई मेंस का सिर्फ सॉल्व होता है, jee advanced का नहीं होता। अगर इसके कुछ फीचर्स के बारे में बताऊं तो यार जितनी मोटी है तुम्हें दिख रही है उतनी ही ज्यादा यूजफुल है ये किताब। इसमें इतने ज्यादा डेप्थ एनालिसिस है और सारी चीजें बिल्कुल क्लियर है। तो तुम देख सकते हो यार पीछे और भी इसकी किताबों के बारे में लिखा हुआ है, जैसे कि Chemistry मैथ। तो अगर तुम्हें परचेज करनी है लिंक है डिस्क्रिप्शन में, बिल्कुल तुम देख सकते हो। बिल्कुल जो अभी लेटेस्ट एनटीए बेस्ड पेपर है वो भी इसमें तुम्हें सारे सोल्यूशन वाले मिल जाएंगे। तो अगर तुम्हें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, one this is one of the best book for JEE Advanced and JEE Mains, तो बिल्कुल परचेज कर सकते हो। लिंक सारी है डिस्क्रिप्शन में। उसके अलावा एक चीज और मैं बताना चाहूंगा यार, जब भी तुम ये बुक सॉल्व करते हो तो याद रखना कि सबसे पहले तुम खुद इसका सोल्यूशन निकालो, उसके बाद लास्ट में जाओ, लास्ट में जाओ और फिर चेक करो कि अच्छा अच्छा सारी चीजें सही हैं, क्या हमने जो करा वो अप्रोच सही थी, और अगर तुम्हारी अप्रोच मैच नहीं करती तो इसमें सोल्यूशन देखना लास्ट में, और जो अप्रोच गलत थी उसको सही करो। ठीक है, ये बेस्ट वे होता है पढ़ने का, और इसी से ही तुम्हें ऐसे वे से पढ़ना है तो परचेज कर सकते हो। ओके एंड चलो अब आगे बढ़ते हैं।
तो चलो वापिस आ जाते हैं। तो देखो टॉपिक तुम्हें समझ में आ गया होगा, ठीक है भैया बिल्कुल समझ आ गया कि यार थर्मोडायनेमिक्स में से ये, ये सारी चीजें पढ़नी है हम सबको, हम पढ़ लेंगे भैया शुक्रिया। कार्नट इंजन के भी क्वेश्चन आते हैं, प्लस, प्लस में यहाँ ग्राफ लिखा है, जितने भी ग्राफ होते हैं आइसोकोरिक आइसोबैरिक सबके तुम्हें ग्राफ आने चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में से 90% क्वेश्चन आरएमएस स्पीड पे आते हैं, आरएमएस स्पीड रेशियो, टेम्परेचर रेशियो, इन्हीं सब पे आएंगे और डिग्री ऑफ फ्रीडम पे आएंगे, ठीक है। तो यही इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। ऑसिलेशन वेव में एसएचएम का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो पूरा इंपॉर्टेंट है, एसएचएम तुम नहीं छोड़ सकते दोस्त, एसएचएम इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसके अलावा अगर मैं वेव्स की बात करता हूं तो स्टैंडिंग वेव्स और ऑर्गन पाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं और डॉपलर इफेक्ट, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कृपया इनको पढ़ लें, स्क्रीनशॉट ले लें एंड टेलीग्राम ज्वाइन कर लें। आगे चलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैट्स। इलेक्ट्रोस्टैट्स में यार देखो ये जो पहले के पॉइंट है ना, अब एक कंजर्वेशन ऑफ चार्ज वगैरह, इन सबके क्वेश्चन अब आते ही नहीं है। आते किसके हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड के आते हैं भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड के सारे कॉन्सेप्ट आते हैं, लाइन के आ गए, इलेक्ट्रिक डाइपोल के आ गए, ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जिनके क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद एडवांस पूछता है गॉस लॉ के क्वेश्चन। कौन पूछता है, एडवांस पूछता है। एडवांस अपना दोस्त है, वो पूछता है कि यार गॉस लॉ के क्वेश्चन बता दे। उसके अलावा यार uniform charge, thin spherical shells, ये सारे जितने भी मार्क हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं। अगर मैं कैपेसिटर की बात करता हूं तो डाई इलेक्ट्रिक, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बन जाता है। और कैपेसिटेंस में तुम्हें यार सॉल्व करना आना चाहिए, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर वगैरह, विद डाइइलेक्ट्रिक, विदाउट डाइइलेक्ट्रिक, ये सब चीजें, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी पे। करंट इलेक्ट्रिसिटी के अगर क्वेश्चन लगाने हैं तो एक बात याद रखना, सर्किट सॉल्व करना आना चाहिए तुम्हें। क्या आना चाहिए भैया? सर्किट सॉल्व करना आना चाहिए। सर्किट नहीं आते तो दिक्कत हो जाएंगी, तो इसलिए सीरीज पैरेलल तुम्हें आने चाहिए कॉम्बिनेशन। उसके अलावा आज के समय पे एडवांस जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है वो है इलेक्ट्रिक सेल, और अपने EMF of cell, combination of cells, ये सबके क्वेश्चन पूछ रहा है, और किरचॉफ लॉ भी। उसके आगे चलते हैं मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। आज के समय पे jee main में बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर के, ठीक है। तो इसमें अगर तुम्हें मैं बात करूं इंपॉर्टेंट, बायो सावर्ट लॉ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, एम्पेयर लॉ भी इंपॉर्टेंट है, साइक्लोट्रॉन के भी क्वेश्चन बन जाते हैं। टॉर्क, टॉर्क के तो यार देखो क्वेश्चन तुम्हें पता ही है कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है, होपफुली मुझे एक्सप्लेन नहीं करना पड़ेगा ये ज्यादा। और मैग्नेटिक डाइपोल वगैरह तुम पढ़ सकते हो, एंड, एंड हाइपोस्टेसिस, जो इसका कर्व होता है ना, कर्व होता है इसका, वो कर्व की तुम्हें सारी चीजें समझ आनी चाहिए तभी क्वेश्चन बन पाएंगे, ठीक है। अभी तक सारी चीजें क्लियर हो रही हैं, मजा आ रहा है तो वीडियो लाइक करेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्या है अपना यूनिट नंबर 14, क्या है electromagnetic induction and alternating current. क्या इंपॉर्टेंट यूनिट है? देखो अपने लिए jee main के लिए सारा इंपॉर्टेंट है, कुछ कम इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे चलते हैं, फैराडेज लॉ देख लो, मैंने सारी चीजें मार्क कर रखी है। लेंस लॉ, एडी करंट का क्वेश्चन आता है, आरएमएस वैल्यू के क्वेश्चन आते हैं, और आज के समय पर jee main में एक क्वेश्चन एलसीआर सर्किट का आ जाता है, तो तुम्हें ये भी सॉल्व करता आना चाहिए, और आसान कॉन्सेप्ट है, काफी आसान कॉन्सेप्ट है। आगे चलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, मेरे दोस्त इस चैप्टर को तुम बिल्कुल छोड़ सकते हो, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसकी जो इंपॉर्टेंसी है वो बहुत ज्यादा कम है, तो इसको तुम बिल्कुल छोड़ सकते हो। मैंने अपने टाइम पे नहीं पढ़ा था, होपफुली अगर तुम भी नहीं पढ़ते, अगर समय नहीं है तो मत पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे बढ़ते हैं, अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है मैं बहुत जल्दी जल्दी समझा रहा हूं तो इसलिए मैं बता देता हूँ यार, क्योंकि समय मेरे पास बहुत कम है और मैं तुम्हारा भी समय खराब नहीं करना चाहता। अगर तुम्हें तेज लग रहा है तो 0.5x पे भी करके देख सकते हो, ठीक है, अगर तेज लग रहा है तो। मुझे पर ऐसा लगता नहीं कि तुम्हें तेज लग रहा होगा ज्यादा, पर ठीक है। तो ऑप्टिक्स में यार, ऑप्टिक्स में अपने पास दो ऑप्टिक्स होते हैं, एक तो रे ऑप्टिक्स होता है और अपने पास कौन सा होता है, वेव ऑप्टिक्स होता है। तो अगर मैं तुम्हें सच्चाई बताऊं यार, jee main में ना रे ऑप्टिक्स के क्वेश्चन आ जाते हैं, पर jee advanced में मोस्टली क्वेश्चन वेव ऑप्टिक्स के होते हैं, रे, रे ऑप्टिक्स का एक भी क्वेश्चन नहीं दिखता। तो इंपॉर्टेंट बताऊं रे ऑप्टिक्स में से तो यार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन सबसे ज्यादा important, lens formula, power of lens, ये सब जितने भी मैंने मार्क रखे हैं सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं वेव ऑप्टिक्स पे। वेव ऑप्टिक्स में यार यंग्स डबल स्लिट, यार ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। ह्यूजेंस प्रिंसिपल भी मार्क कर रखा है, जितने भी मार्क कर रखे हैं एक बार सारे देख लो, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेंगे, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेंगे, ब्रेस्टर्स लॉ के भी क्वेश्चन आते हैं, तो होपफुली चीजें क्लियर हो रही होंगी। आगे चलते हैं, ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर, इसको क्या बोलते हैं यार, एक पार्ट है, एक इसका है मॉडर्न फिजिक्स का, मॉडर्न फिजिक्स का भैया एक पार्ट है, ठीक है, अच्छी बात है। अब क्या करें भैया इसमें, इसमें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और de Broglie relation, this is the most important. अगर मैं बोलूं इसका क्वेश्चन बनेगा तो 80% चांसेस हैं कि डी ब्रोगली से बनेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे है एटम न्यूक्लियर, ये भी मॉडर्न फिजिक्स का ही पार्ट है, तो इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेडियो एक्टिव डी के बाइंडिंग एनर्जी और ये जो अपना फिजन फ्यूजन होता है ये, ठीक है, समझ में आ रहा है सभी। आगे बढ़ते हैं, हमारा यूनिट नंबर 19 इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, जिसको तुम बोलते हो प्यारा सा सेमीकंडक्टर।
ठीक है भाई, सेमीकंडक्टर तो इसमें तो सभी पढ़ना पड़ेगा, मैं कहता हूं नहीं। इसमें से जो तुझे पढ़ना है ना वो है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है लॉजिक गेट। तुम्हें और एंड नॉन ये सारे आने वाले, ये आने चाहिए। उसके अलावा जीनर डायोड के भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो ये सारी चीजें तुम्हें आ रही होंगी, नहीं आती तो प्लीज पढ़ लें। आगे बढ़ते हैं, जिंदगी में आगे बढ़ेंगे। कौन सा unit number twenty, communication system. Communication system के भी क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, छोड़ सकते हो, पर अगर पढ़ना है तो यार बेसिक से बिल्कुल बहुत छोटी छोटी चीजें, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन वगैरह के एक एक क्वेश्चन पढ़ सकते हो, पर क्वेश्चन नहीं आते। अब चलते हैं प्रैक्टिकल वाले पोर्शन पे। प्रैक्टिकल पोर्शन से यार मैं तुम्हें अगर सच्चाई बताऊं, अगर मैं सच्चाई बताऊं, vernier caliper, screw gauge, simple pendulum, metre scale, इन चारों में से आ सकता है एक से दो क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन आ सकता है। बाकी एक्सपेरिमेंट से कोई भी क्वेश्चन नहीं आते, चाहे वो ये यंग्स मॉड्यूलस सरफेस, इनमें से कोई भी क्वेश्चन आते हुए नहीं दिखते। अगर एक भी आता है तो यार मैं बोल रहा हूं इतनी मेहनत मत लगाओ, इन सबको छोड़ो, और जो मैंने बताया सिर्फ उन उन चीजों को तुम पढ़ोगे तो जिंदगी में सफल हो जाओगे। इन सारी चीजों को तुम छोड़ सकते हो, ठीक है। तो होपफुली तुम्हें वीडियो में चीजें समझ आई होंगी। अगर समझ आया तो मुझे कमेंट में बताएंगे, टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे। एंड एक और चीज मैं बता देता हूं, unacademy के अंदर अपनी स्पेशल क्लासेस चल रही हैं, अपना कौन सा एक क्रैश कोर्स भी लॉन्च होने वाला है, तो मतलब चीजें तुम्हें समझ आ रही होंगी तो वहां पे भी बहुत अच्छी तरीके से समझ आएंगी। फ्री क्लासेस हैं, कोई पैसा नहीं लगेगा। कोड, बस एक कोड बता देता हूँ यार, एक कोड यूज करना है, वो है ExpHub, जो हमारे चैनल का नाम है, आगे 10, बस ये कोड यूज करोगे मतलब चीजें इजीली क्लियर हो रही होंगी, होपफुली समझ आ रहा होगा। अगर तुम्हें अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को एक दोस्त के साथ तुम्हारे शेयर कर देना, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय, पढ़ते रहें।